अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप सब कैसे हो? इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। तो देखिए आज हम क्या बना रहे, यह है mutton keema. तो देखिए ये फ़ाइन एकदम धो धा के उसको कीमे को लिया है मैंने। और ये प्याज है, ये 3 बड़ी प्याज है, इस तरीके से चॉप किया है। ये 2 टमाटर है जो इस तरीके से चॉप किया है। और ये मैं उसमें आलू डालने वाली हूँ, बहुत टेस्टी बनता है आलू डाल के कीमा। ये कुछ 4-5 हरी मिर्च है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो देखिए कीमा मैंने 700 ग्राम लिया है और आलू मैंने 3 बड़े लिए, इस तरीके से कटिंग किया है। तो देखिए हम बना रहे कुकर में। 1 कप मैंने ऑयल डाला इसमें। देखिए कुकर में बना रहे, इसके लिए एक सीटी में हो जाएगा ये mutton keema है। अब इसमें हम गरम मसाला ऐड कर देंगे। एक दालचीनी का टुकड़ा है, 2 इलायची है, कुछ काली मिर्च है, लौंग है, स्टार फूल है। तो चलो इसको हल्का भुरा भून लेंगे और फिर प्याज को ऐड कर देंगे। इसको जलाना नहीं है प्याज को, नॉर्मल सॉफ्ट होना है, हल्का गोल्डन करना है बस। तो देखिए प्याज सॉफ्ट भी हो गई है, गोल्डन भी होने लग गई है। देखिए इस तरीके से, बस यही ऐसे ही करना है प्याज को। चलिए अब इसमें कीमे को ऐड कर देते हैं। इसको अच्छी तरीके से भून लेना है। इसको प्याज और ऑयल में जो है पूरा अच्छी तरीके से, जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए, इसका स्मेल ना चले जाए।
तो देखिए हमने कीमे को इस तरीके से भुना है, इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कर देंगे। 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट है और इसमें हरी मिर्च का पेस्ट 1 टेबलस्पून है। इसको भी अच्छी तरीके से हिला लेंगे, इसमें भून लेंगे अच्छी तरीके से कीमे को। अब इसमें हम नमक ऐड कर देते हैं, नमक आपके टेस्ट के हिसाब से। और 1 टीस्पून हल्दी पाउडर है, 2 टेबलस्पून धनिया पाउडर है। इसको भी अच्छे तरीके से हिला लेंगे। देखिए इसको भी अच्छे तरीके से हिला लिया हमने। अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। लाल मिर्च, ये कश्मीरी लाल मिर्च है, मैंने 1 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दिया है। आपको अगर तीखा ज़्यादा चाहिए तो आप तीखा और ऐड कर सकते हो, और कम चाहिए तो आप हाफ टी स्पून डाल दीजिए। अच्छा, तो देखिए ये कश्मीरी लाल मिर्च ये बहुत तीखी होती है, इसलिए मैंने कम ऐड कर दिया है। आपका अगर मसाला तीखा नहीं है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हो। तो देखिए इस तरीके से, देखिए इसका कलर भी अच्छा आता है ये लाल मिर्च का। तो अच्छी तरीके से आपको भून लेना है, इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है पहले। ये देखिए अब इसमें हम जो टोमेटो चॉप किया हुआ है वो भी ऐड कर देंगे। इसको भी अच्छे तरीके से भून लेंगे। ये देखिए, तो देखिए टमाटर को भी इसमें भून लिया अच्छे तरीके से। गैस मीडियम फ्लेम पे ही है। अब इसको हम थोड़ा 5 मिनट के लिए ढक्कन ढकेंगे। ढक्कन पूरी तरह से लगाना नहीं है, बस टोमेटो सॉफ्ट होने के लिए। ये देखिए टोमेटो सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम आलू को ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने इस तरीके से इसको कटिंग किया है, ना पतला ना मोटा, मीडियम साइज़ का है। स्मॉल लिया था मैंने, इस तरीके से कटिंग किया उसको। इसको भी अच्छे तरीके से हिला के इसमें हाफ गिलास पानी ऐड कर देंगे।
ये देखिए अब इसको अच्छे तरीके से हिला लिया। अब इसमें हम गरम मसाला ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून। फ्लेम मीडियम पे ही है। ये देखिए इसमें ऐड कर दिया हमने गरम मसाला। अब इसको हिलाना बिल्कुल नहीं है, बस ऐसे ही हम ढक्कन लगा देंगे और एक विसल बस काफ़ी है। हम जिस तरीके से इसको भून रहे थे उसमें वो आधा पक गया है, बस 20% और पकना बाकी है। तो देखिए एक विसल हो गया। अब हम देखेंगे, इसको चेक करेंगे। ये देखिए कीमा रेडी है। अभी भी हम गैस ऑन करेंगे, इसको अच्छे तरीके से हिला लेंगे। अब इसमें हम ये देखिए अच्छे तरीके से हिला लिया है। अब ये कोतमीर है और हरी मिर्च है, इसमें हम ऐड कर देंगे। ये कुछ 4-5 हरी मिर्च है और एक कोतमीर को ऐड कर देंगे। थोड़ी सी हम डेकोरेट के लिए रखेंगे। अब इसको अच्छे तरीके से हिला के हम ढककर रख देंगे 5 मिनट के लिए। फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो चलिए इसको अच्छे तरीके से हिला के ढककर रख देंगे और फिर 5 मिनट के बाद इसे सर्व करेंगे। तो देखिए हमारा लाजवाब कीमा तैयार है। आप इसे घर में बनाइए, आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और मुझे फीडबैक दीजिए कि आपको कैसी लगी ये डिश। तो चलिए अपना ख्याल रखें, अपनों का भी ख्याल रखें। मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। चलिए अल्लाह हाफिज़।